हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे सिक्स स्टैंडर्ड के साइंस का चैप्टर नंबर 12 Simple Machines का Lecture 2। इसके पहले के लेक्चर में मैंने सिंपल मशीन क्या होता है वो एक्सप्लेन कर दिया है। सिंपल मशीन्स के कुछ एग्जाम्पल भी हमने सीख लिए हैं, इंक्लाइन प्लेन, वेज, ठीक है। और इस लेक्चर में हम आगे के सिंपल मशीन्स पढ़ेंगे। अगर आपने इसके पहले का लेक्चर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप जल्दी से जाके पहले वो लेक्चर देख लीजिए, फिर ये लेक्चर देखिए, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि सिंपल मशीन्स क्या होता है। बहुत ही सिंपल चैप्टर है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बट इंटरेस्टिंग भी है, इसलिए आपको मजा भी आएगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। तो आज हम शुरू करेंगे एक नए सिंपल मशीन से जिसका नाम है lever. इसको काफी लोग lever भी बोलते हैं, लेकिन हम लोग इसको lever बोलेंगे। अब टेक्स्ट बुक में ये सब जो दिया है ना, आप ऐसे ही रीड करेंगे तो आपको काफी कॉम्प्लिकेटेड लगेगा। तो मैं ये डायग्राम लेकर आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि lever एग्जैक्टली होता क्या है, फिर हम ये देखेंगे कि उसके पार्ट्स क्या होते हैं, उसमें कैसे वो काम करता है। ठीक है, पहले हम समझते हैं कि lever होता क्या है। तो बच्चों ये डायग्राम कंसिडर करो। अभी इसमें ये फार्मर जो है, इसको ये बड़ा सा स्टोन उठा के बाहर निकालना है अपने फार्म से। तो ये फार्मर अगर ये स्टोन उठाने जाएगा तो वो भले कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, उसके पास टाइगर श्रॉफ जैसी बॉडी हो तो भी वो इतना बड़ा स्टोन नहीं उठा पाएगा। ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा हैवी स्टोन है। लेकिन फिर भी उठा के बाहर तो डालना है, उसके पास कोई मशीन तो है नहीं। तो वो क्या यूज करता है, एक बड़ा सा रॉड लेता है, ठीक है, आयरन रॉड है, काफी स्ट्रॉन्ग है। फिर एक छोटा सा पत्थर लेके यहाँ पे लगा देता है। फिर ये बड़ा सा आयरन रॉड ये छोटे से पत्थर के ऊपर से ले जाके बड़े वाले पत्थर के नीचे डालता है। फिर यहाँ से ये नीचे, ये वाले रॉड को नीचे जोर से पुश करता है और उसके बाद मैजिकली ये जो बड़ा सा वजन पत्थर है जो उससे उठ ही नहीं रहा था, वो उठ के दूसरी तरफ चला जाता है। ऐसे धीरे धीरे करके वो आगे आगे बढ़ते बढ़ते ये बड़े वाले पत्थर को अपने फार्म से बाहर निकाल देता है। ठीक है, तो ये जो यूज हुआ ना, ये पूरा सिस्टम, इसको बोलते हैं lever. आपको समझ आ रहा है कि ये lever कितना इंपॉर्टेंट है। इतना डिफिकल्ट जॉब, जो इतना बड़ा पत्थर है, इसको उठाकर बाहर फेंकना इम्पॉसिबल था बिना lever के, लेकिन lever यूज करने से ये काफी आसान हो गया है ना। तो ये lever समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि lever हमारे लाइफ में हम डेली बेसिस पे बहुत जगह यूज करते हैं, लेकिन हमको पता ही नहीं है कि उसको lever बोलते हैं। lever का एक एग्जाम्पल जो आपने आपकी लाइफ में देखा होगा वो है सीसॉ। गार्डन में होता है ना बच्चों सीसॉ, एक तरफ एक बंदा बैठता है, दूसरी तरफ दूसरा, और फिर आप ऊपर नीचे हो पाते हो। अब ये सीसॉ में आप देखेंगे तो ये बच्चा इतना छोटा सा है, उसका कोई वेट नहीं होगा, लेकिन ये लड़की काफी बड़ी है, ठीक है, बट ये गर्ल का वेट भी काफी ज्यादा है। फिर भी अगर ये लड़का यहाँ बैठ के थोड़ा सा एफर्ट लगाए तो ये लड़की यहाँ से ऊपर चली जाएगी। कैसे होगा ये? ये लड़के में तो उतना वेट ही नहीं है। अगर ये लड़के को हम बोलेंगे कि ये लड़की को ऐसे उठाए हाथों से, तो हाथ से तो नहीं उठा पाएगा, लेकिन सीसॉ पे जब वो बैठेगा तो सीसॉ पे यहाँ पे वो बैठेगा तो ये लड़की का वेट वो उठा पाता है। ऐसे कैसे होता है?
ये होता है बिकॉज ये सीसॉ एक lever है। मैंने इसके पहले के एग्जाम्पल में बताया था ना, उतना वजन पत्थर उठाना था तो फार्मर ने lever यूज करके वो पत्थर को आसानी से उठा लिया था। वैसे ही सीसॉ में आप आपसे काफी ज्यादा हैवी लोगों के साथ भी सीसॉ में बैठ सकते हो, ठीक है, और बैठ के आप उनका वजन उठा सकते हो। क्यों? बिकॉज सीसॉ भी एक lever है। बच्चों, आप अगर सीसॉ में जाके अभी भी बैठ के देखेंगे तो आप आपसे काफी वजन लोगों को सीसॉ में उठा पाएंगे। अगर आपने अब तक ट्राई नहीं किया है तो जरूर ट्राई कीजिए ताकि आपको समझ में आए कि lever कितना सिंपल है बट कितना इंपॉर्टेंट है। तो टेक्स्ट बुक में देखो क्या दिया है। A lever, a farmer is using a strong crowbar, ये जो रॉड होता है ना आयरन का, उसको क्रोबार बोलते हैं, to remove the big stone bog down in the farm. उसके फार्म में जो बड़ा स्टोन पड़ा है उसको निकालने के लिए वो lever यूज करता है। Such a machine is called a lever. A lever has three parts. मैंने आपको बताया ना, ये क्रोबार अकेला lever नहीं है, ये पूरा सिस्टम जो है उसको lever बोलते हैं, ठीक है। तो lever में पूरे सिस्टम में थ्री पार्ट्स होते हैं। कितने पार्ट्स होते हैं? थ्री पार्ट्स। वो थ्री पार्ट्स का नाम क्या है? एफर्ट, लोड एंड फुलक्रम, ठीक है। तो ये तीनों पार्ट्स मिला के lever बनता है। अब समझते हैं ये तीनों पार्ट्स है क्या। The support at which the rod of a lever is rested, ये जो रॉड है lever का वो जहां पे रेस्ट करता है, is called the fulcrum of a lever. तो ये जहां पे रेस्ट करा है, यहां रेस्ट कर रहा है ना, इसको बोलते हैं fulcrum of the lever. The lever rotates about the fulcrum. Rotate मतलब ये इसके अराउंड घूमता है। देखो ये lever का जो रॉड है यहाँ पे फिक्स है, यहां से नीचे आएगा, यहां से ऊपर जाएगा, लेकिन यहाँ पे फिक्स है ना, यहां से मूव नहीं करेगा, ठीक है। तो फुलक्रम क्या होता है? Fulcrum is the support at which the rod of a lever is rested, okay, and the lever rotates about the fulcrum. एक पार्ट हो गया फुलक्रम। सेकंड क्या दिया है? The weight lifted by a lever, मतलब ये जो वजन उठाया जा रहा है ना, और the force against which the lever act. अभी के लिए आप समझ लो कि ये weight lifted by a lever है, ये जो वजन है इज कॉल्ड द लोड। तो इसको क्या बोलते हैं हम, ये वजन को, इसको बोलते हैं लोड। अभी थर्ड क्या दिया है? The force applied on the other end of the rod, जो यहाँ पे फोर्स अप्लाई हो रहा है ना अदर एंड, हमने ये वाला एंड स्टडी कर लिया कि इसको लोड बोलते हैं। अब यहाँ पे फार्मर फोर्स लगा रहा है, to lift the load is called the effort, क्योंकि वो फार्मर ताकत लगाता है ना यहाँ पे, ताकत लगाने को क्या बोलते हैं? एफर्ट लगाना। तो वो यहाँ पे एफर्ट लगा रहा है। तो lever के तीन पार्ट हमने कर लिए, fulcrum of a lever, load of a lever and effort of a lever. तो आपको समझ में आ गया अब तक? तो अब हम ये जो बचा है वो कर लेते हैं। The arm of the lever from the fulcrum to the load is called the load arm. तो ये जो फुलक्रम से लेके लोड तक का जो पार्ट है ना, ये वाले पार्ट को बोलते हैं लोड आर्म, क्योंकि ये लोड तक जा रहा है ना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं लोड आर्म। नेक्स्ट दिया हुआ है the part of the lever from the fulcrum to the effort, fulcrum से लेके एफर्ट तक का जो पार्ट है is called the effort arm. मतलब यहां से जो यहां तक जा रहा है ना फुलक्रम तक, इसको बोलते हैं एफर्ट आर्म। ठीक है बच्चों, आपको अभी सिर्फ ये तीन चीजें याद रखनी है, फुलक्रम, एफर्ट, लोड। ये दोनों इसमें से ही आ जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा। फुलक्रम से लोड तक जाता है उसको बोलते हैं लोड आर्म, फुलक्रम से एफर्ट तक जो जाता है उसको बोलते हैं एफर्ट आर्म। तीन पार्ट्स क्या है? Fulcrum F, L load, E effort. आप फ्ली याद रख सकते हो, लीवर पढ़ना है तो आपको क्या चाहिए? फ्ली। लीवर में देखो आगे एल ई तो ऑलरेडी है, तो उसको आप दिमाग में ऐसे सोचो फ्लीवर बोलते हैं। और फ्लीवर का जो फर्स्ट तीन लेटर्स है ना, एफ एल ई, वो लीवर के तीन पार्ट्स है। तीन पार्ट्स कौन से हुए? एफ मतलब फुलक्रम, एल मतलब लोड, ई मतलब एफर्ट। ठीक है, वर्ड लीवर है लेकिन उसके आगे एक एफ रखोगे दिमाग में फ्लीवर जैसा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि लीवर के तीन पार्ट्स कौन से हैं। ठीक है, एफ एल ई। अच्छे से समझ में आया बच्चों? एग्जाम में फ्लीवर लिख के मत आना, फ्लीवर सिर्फ आपके याद रखने के लिए मैंने बनाया है। आप ऐसे लिखोगे फ्लीवर तो आपको लीवर के तीन पार्ट्स याद आ जाएंगे, एफ से फुलक्रम, एल से लोड, ई से एफर्ट। तो ये भूलने का चांस कम हो जाता है, बट उसको बोलते तो लीवर ही है, फ्लीवर करके कुछ होता नहीं है, ये सिर्फ एक शॉर्टकट बनाया है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों हमने लीवर क्या होता है समझ लिया है, अब हम स्टडी करेंगे टाइप्स ऑफ लीवर। अब लीवर तीन टाइप के होते हैं, वो तीन टाइप का नाम होता है lever of the first order, second order and lever of the third order. अभी इसमें ऑर्डर ऐसे डिसाइड होता है, जो लीवर के तीन पार्ट्स है ना, तीन पार्ट्स लीवर के कौन से होते हैं? फुलक्रम, लोड एंड एफर्ट। ये तीन पार्ट के पोजीशन के अकॉर्डिंग हम उसको lever of the first order, second order या थर्ड ऑर्डर बोलते हैं। ठीक है, जो lever of the first order है उसमें फुलक्रम बीच में होता है और लोड और एफर्ट उसके दोनों साइड्स होते हैं। ठीक है, और जो सेकेंड ऑर्डर होता है उसमें लोड बीच में होता है, उसके एक साइड फुलक्रम होता है और दूसरे साइड एफर्ट होता है। और जो लीवर ऑफ थर्ड ऑर्डर है उसमें एफर्ट बीच में होता है, फुलक्रम लेफ्ट में होता है और लोड दूसरी साइड होता है। ठीक है, तो ये तीन टाइप के लीवर होते हैं, lever of the first order, lever of the second order, lever of the third order. अब ये रटना बहुत डिफिकल्ट है, आपको याद ही नहीं आएगा एग्जाम में कि कौन सा लीवर कौन से ऑर्डर का है, इसीलिए इसका एक ट्रिक बनाया मैंने, आप अच्छे से ध्यान दो, आपको एकदम सिंपल वे में याद हो जाएगा। अब आपको याद होगा मैंने आपको लीवर में कौन से तीन पार्ट्स होते हैं वो याद रखने के लिए एक वर्ड सिखाया था। क्या था वर्ड, जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में। वो वर्ड था फ्लीवर, है ना। फ्लीवर करके कोई वर्ड नहीं है, सिर्फ एक ट्रिक है याद रखने का। तो एफ का मतलब क्या होता है? एफ का मतलब होता है फुलक्रम, एल का मतलब होता है लोड, ई का मतलब होता है एफर्ट। तो ये तीन पार्ट हो गए लीवर के। अभी कौन से ऑर्डर का लीवर है वो याद रखने के लिए एक और दिमाग लगाते हैं हम। क्या दिमाग लगाते हैं हम? ये वर्ड्स के नीचे नंबर लिख देंगे। एफ कौन सा लेटर है फर्स्ट, एल कौन सा लेटर है सेकंड, ई कौन सा लेटर है थर्ड। तो ये एफ के नीचे वन लिखा है ना, तो ये जो भी एफ है अगर ये मिडल में रहेगा, यहाँ पे देखो एफ मिडल में कहाँ पे है, एफ मिडल में यहाँ पे है, ठीक है। अगर एफ मिडल में है तो वो lever ऑफ फर्स्ट ऑर्डर होगा। देखो एफ के नीचे नंबर क्या है, 1। अगर एफ मिडल में तो वो lever of first order. Easy है ना याद रखना। अब देखो लोड के नीचे क्या नंबर लिखा है, 2। अब यहाँ पे देखो लोड मिडल में कहाँ पे है, यहाँ पे लोड मिडल में है क्या, नहीं। यहाँ पे लोड मिडल में है देखो, और वो कौन से ऑर्डर का lever है, सेकेंड ऑर्डर। देखो एल के नीचे क्या नंबर लिखा है, सेकेंड, सेकेंड लिखा है ना, मतलब अगर एल मिडल में है तो मैं क्लियरली बोल सकता हूँ कि वो lever ऑफ सेकेंड ऑर्डर है। अगर एल पता चल गया आपको, ठीक है, लोड पता चल गया, तो फुलक्रम और एफर्ट तो बहुत ईजी है। एक साइड फुलक्रम आ जाएगा, एक साइड एफर्ट आ जाएगा। ये दोनों इंटरचेंज कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इधर आपने एफर्ट लिख दिया और इधर फुलक्रम लिख दिया तो भी चलेगा, ठीक है। अब थर्ड देखो, एफर्ट के नीचे क्या नंबर लिखा है, 3, ठीक है। अब यहाँ देखो एफर्ट मिडल में कहाँ पे, यहाँ पे है क्या, नहीं, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे देखो एफर्ट मिडल में है ना, अगर एफर्ट मिडल में है तो उसके नंबर में क्या है, थर्ड ऑर्डर। देखो एफर्ट के नीचे 3, मतलब जो भी मिडल में है वो ऑर्डर का lever हो जाएगा। अगर एफ मिडल में है तो फर्स्ट ऑर्डर, एल मिडल में है मतलब लोड मिडल में है तो सेकंड ऑर्डर, एफर्ट मिडल में है तो थर्ड ऑर्डर। बाकी दोनों आप कहीं पे भी लिख सकते हो। देखो यहाँ पे फुलक्रम यहाँ पे डाल दिया ना, ये एफर्ट इधर लिख दिया और लोड इधर लिख दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो भी वो फर्स्ट ऑर्डर ही है। मिडल वाला इंपॉर्टेंट होता है। जैसे यहाँ पे एल मिडल में है लोड, एफर्ट इधर लिख दिया, फुलक्रम इधर लिख दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे एफर्ट मिडल में है, लोड इधर लिख दिया, फुलक्रम इधर लिख दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको पता है 3 पार्ट्स है, आपको एक बार मिडल वाला पता चल गया, बाकी दोनों आप कोई भी लिख सकते हो। एकदम अच्छे से समझा, lever of first order, second order and third order. Lever के नीचे नंबर लिखना है, फिर जो भी मिडल में होगा वो टाइप का lever होगा। तो अगर बच्चों मैं आपको पूछूँ कि what is a second order lever, तो आप कैसे करेंगे? हम लिखेंगे पहले अपना सीक्रेट वर्ड। अपना सीक्रेट वर्ड क्या है, फ्लीवर। फिर फ्लीवर के नीचे हम लेटर नंबर लिखेंगे। एफ है फर्स्ट लेटर, एल है सेकंड लेटर, ई है थर्ड लेटर। हमको क्या पूछा है? हमको पूछा है सेकंड ऑर्डर lever. सेकंड यहाँ पे आ रहा है ना, अब एल के नीचे सेकंड आ रहा है, मतलब सेकंड ऑर्डर lever में एल मिडल में होगा। तो बनाइए lever कैसा आएगा, एक स्ट्रेट लाइन आएगी ऐसी, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा अपना लोड, लोड मिडल में आएगा, ठीक है। अब आप दोनों में से कौन से भी साइड फुलक्रम और एफर्ट बना सकते हैं। Let's say मैं यहाँ पे फुलक्रम बनाता हूँ और यहाँ पे एफर्ट बना देता हूँ। हो गया अपना सेकेंड ऑर्डर lever. आया समझ में? मुझे ये क्वेश्चन पूछा था सेकेंड ऑर्डर lever और मैंने ये लिख के इजीली बना दिया कि क्या होता है। तो अब अगर मुझे पूछा सेकेंड ऑर्डर lever क्या होता है तो मैं क्या लिखूंगा? In a second order lever load is in the middle and fulcrum is on one side and effort is on other side. Let's say मैं आपको पूछता हूं what is a third order lever.
जल्दी से आपकी नोटबुक निकालिए और थर्ड ऑर्डर लीवर बनाइए। पहले लिखिए फ्लीवर और फिर उसके नीचे लिखिए वन टू थ्री। पॉज करिए वीडियो, आपका खुद का लीवर बनाइए थर्ड ऑर्डर वाला, फिर चेक कीजिए कि आपने सही बनाया कि नहीं। मैं अभी थर्ड ऑर्डर लीवर बना रहा हूँ, ठीक है। तो फ्लीवर के नीचे मैंने लिखा वन टू थ्री। अब थर्ड ऑर्डर लीवर मतलब थ्री, थर्ड मतलब थ्री होता है ना, तो थ्री यहाँ पे कहाँ पे, देखो यहाँ पे ई के नीचे, मतलब थर्ड ऑर्डर लीवर में एफर्ट मिडल में होता है, ठीक है। तो मैं ये इजीली बना सकता हूँ। यहाँ पे मुझे पता है कि मिडल में क्या आएगा, क्योंकि ई के नीचे थ्री है थर्ड ऑर्डर में, मतलब ई मिडल में आएगा, तो मैं यहाँ पे बना देता हूँ एफर्ट। अब फुलक्रम और लोड कहाँ पे आएंगे, आप कहीं पे भी बना सकते हो। मैंने यहाँ पे बना दिया फुलक्रम और मैंने यहाँ पे बना दिया लोड, तो ये हो गया अपना थर्ड ऑर्डर लीवर। ऐसे ही आप फर्स्ट ऑर्डर लीवर भी बना सकते हैं। एक ही वर्ड फ्लीवर और उसके नीचे वन टू थ्री लिख लिया तो आप तीनों ऑर्डर का लीवर भी बना सकते हैं। और फ्लीवर वर्ड में लीवर के तीन पार्ट्स भी है, देखो एफ मतलब फुलक्रम, एल मतलब लोड, ई मतलब एफर्ट। तो ये अपना जो ट्रिक है इसके कारण आपका लीवर बहुत ईजी हो जाएगा। तो बच्चों हमने लीवर भी सीख लिया, टाइप्स ऑफ लीवर भी सीख लिया, तो अब जो उसके ऊपर एक्टिविटीज दी है ना, हम वो समझते हैं, ठीक है। इस एक्टिविटी में आपको एक पेंसिल लेना है, एक बड़ा सा रूलर लेना है, बड़ा रूलर लेना, 15 सेंटीमीटर वाला नहीं, बड़ा जो 30 सेंटीमीटर वाला रूलर आता है ना वो। यहाँ पे आपको एक लोड रखना है। आप एक बड़ा सा इरेजर या कुछ भी ऐसा एक बॉक्स छोटा सा यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। फिर आपको इस तरफ यहाँ पे पहले एफर्ट लगाना है। एफर्ट मतलब आपके हाथ से यहाँ पे वेट ऐसा देना है, तो क्या होगा, ये स्केल नीचे जाएगा, ये लोड ऊपर चला जाएगा, राइट। नेक्स्ट टाइम आपको थोड़ा इस तरफ आके फिंगर से एफर्ट लगाना है, तो फिर से ये लोड ऊपर चला जाएगा। फिर थोड़ा और इस तरफ आके एफर्ट लगाना है, फिर लास्ट में एकदम एज पे आके एफर्ट लगाना है। आप नोटिस करेंगे कि जैसे जैसे आपका डिस्टेंस यहाँ पे बढ़ता गया ना, आपको कम ताकत लगती है ये वजन उठाने में, ठीक है, क्योंकि ये फलक्रम है ना, फलक्रम मतलब जहाँ पे फिक्स पोजीशन होती है लीवर की, तो ये फलक्रम से जितना ज़्यादा डिस्टेंस पर एफर्ट होता है ना, मतलब ये एफर्ट आर्म हो गया ना, फलक्रम से लेके जहाँ पे एफर्ट लग रहा है वो आर्म को क्या बोलते हैं, एफर्ट आर्म। तो ये जितना ज़्यादा लंबा होगा ना उतना आपको कम ताकत लगेगा। ये बहुत ही सिंपल एक्टिविटी है, आपको आपके घर पे ये परफॉर्म करना है एक्टिविटी। आपको समझ में आएगा कि जैसे जैसे आप डिस्टेंस यहाँ से बढ़ाते जाएंगे तो आपको कम से कम ताकत लगेगी ये वजन उठाने में, सेम वजन को उठाने में कम ताकत लगेगी, ठीक है। तो ये अगर स्केल आपके पास 50 सेंटीमीटर्स का है और आप 50 सेंटीमीटर के एंड पे जब ताकत लगाएंगे, ठीक है, तो आपको और कम ताकत लगेगी। जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा ना फलक्रम से आप जहाँ पे ताकत लगाते हो उसमें, तो आपको कम से कम ताकत लगेगी, ठीक है।
तो अगर मैं आपको पूछूं कि ये कौन से टाइप का lever है तो आप बता सकते हैं क्या? अब देखो यहाँ पे एफर्ट लग रहा है तो मैं बोल सकता हूँ ई यहाँ पे है, ठीक है, एफर्ट। ये बीच में क्या है? फुलक्रम, मतलब मिडल में फुलक्रम है और लास्ट में लोड है। अगर मिडल में फुलक्रम है तो वो कौन से टाइप का lever होता है, ये पता करने के लिए आप लिखेंगे फ्लीवर और उसके नीचे लिख देंगे वन टू थ्री। फुलक्रम मतलब एफ के नीचे अगर वन आ रहा है, देखो फुलक्रम मिडल में है ना, तो अगर फुलक्रम मिडल में है तो वो फर्स्ट ऑर्डर lever है। देखो यहाँ पे दिया हुआ है such a lever is called a lever of the first order. आपको फर्स्ट वाला एक्टिविटी समझ में आया? अब हम करते हैं सेकंड वाला एक्टिविटी। इसमें ये वाला बॉटल ओपनर का केस दिया है, अच्छे से समझते हैं कि क्या है। आजकल आपको ये बॉटल ओपनर नहीं यूज़ करना पड़ता क्योंकि आजकल सारे सॉफ्ट ड्रिंक्स जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं वो प्लास्टिक की बॉटल्स में आते हैं और प्लास्टिक की बॉटल में तो ऊपर लिड होता है ना, स्क्रू जैसा, अपन खोल देते हैं। पहले के बॉटल्स में ऐसा लिड होता था तो उसको ये बॉटल ओपनर से खोलना पड़ता था। तो ये बॉटल ओपनर ऐसे मेटल का बना होता है, ठीक है, और यहाँ पे ऐसे लग जाता है। इसका एक जो पार्ट होता है वो ये लिड के नीचे, ये जो ढक्कन है इसके नीचे रखते हैं और जो दूसरा पार्ट है वो यहाँ पे फिक्स हो जाता है, ठीक है। फिर यहाँ से ताकत लगा के इसको आप ऊपर खींचते हो तो साथ में ये जो लिड है वो बाहर निकल जाता है। तो ये भी एक टाइप का lever है। अब अच्छे से देखो, ये वाली जो पोजीशन है यहाँ पे ये फिक्स है। मूव कौन सा हो रहा है? ये वाला पार्ट ऊपर जाएगा तभी जाके लिड ऊपर से खुल जाएगा ना। ये वाला पार्ट जो है वो फिक्स है, इसलिए वो क्या हो गया, फुलक्रम। और यहाँ पे मैं ताकत लगा रहा हूँ इसलिए ये हो गया मेरा एफर्ट। और लोड कहाँ पे गिर रहा है? ये जो बीच में है वहाँ पे। तो इसमें एल बीच में है ना, लोड बीच में है, तो ये कौन से टाइप का lever हुआ? मैं लिख दूंगा फ्लीवर और लिख दूंगा वन टू थ्री। तो लोड बीच में है ना, तो लोड के नीचे क्या नंबर है? टू। तो ये हो गया अपना सेकेंड ऑर्डर का lever. आया समझ में? अब हम करते हैं third activity, how do we lift an object using tongs. तो ये जो यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है इसमें से हम समझते हैं कि एक ऑब्जेक्ट को कैसे उठाते हैं। तो ये पिक्चर देखो मैंने यहाँ पे बड़ा करके लगा दिया है। अब ये जो टोंग्स है ना, ये आपके घर में भी होगा, आप मम्मी को पूछेंगे ना तो मम्मी आपको बताएगी। देखो अपने घर में ऐसा वाला होता है, इससे अपन रोटी सेकते हैं क्योंकि रोटी गर्म होती है ना गैस पे, तो चटका ना लगे और आपका हाथ ना जल जाए, इसके कारण हम ये टोंग्स यूज़ करते हैं। तो ये टोंग्स में lever का कॉन्सेप्ट कैसे यूज़ होता है ये आपको बताता हूँ मैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे टोंग में रोटी यहाँ पे होती है, करेक्ट। यहाँ पे हम रोटी पकड़ते हैं ना इधर से, देखो यहाँ से यहाँ पे रोटी पकड़ा हुआ है। फिर ये जो प्लेस है ये वाला तो फिक्स है, फिक्स मतलब एफ, फिक्स मतलब फुलक्रम, फिक्स फुलक्रम। और हम ताकत कहाँ पे लगाते हैं? हमारा हाथ यहाँ पे है, हमारे हाथ से यहाँ पे इसको दबाते हैं तब यहाँ पे रोटी दब जाती है ना, तो यहाँ पे ताकत लग रही है, मतलब यहाँ पे क्या है, एफर्ट, ठीक है। रोटी यहाँ पे है ना, मतलब वजन, जो भी रोटी में वजन है हम यहाँ पे उठा रहे हैं, इसलिए ये क्या है, लोड।
तो ये ऐसे उठाते हैं ऑब्जेक्ट टोंग्स यूज करके। अगर मैं आपको पूछूं ये कौन से टाइप का lever है तो आप बता पाएंगे कौन से टाइप का lever है? अपना सीक्रेट वर्ड यूज करो, फ्लीवर, और उसके नीचे 1 2 3 लिखो और जल्दी से देखो एफर्ट यहाँ पे बीच में है तो ये कौन से टाइप का lever आएगा। कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ जल्दी से। तो बच्चों आज का लेक्चर हम यहीं पे स्टॉप करते हैं। आज हमने एकदम डिटेल में सीखा कि lever क्या होता है, lever के टाइप्स क्या होते हैं, lever के टाइप्स कैसे फाइंड करते हैं, और उसके 3 एक्टिविटीज़ देखे जिसमें हमको समझ में आया कि lever के अलग-अलग एग्जाम्पल्स और अलग-अलग एप्लीकेशन हमारे रियल लाइफ में हम lever कहाँ-कहाँ यूज़ करते हैं। आई होप आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो आप लेक्चर फिर से देखें, फिर भी आपको नहीं समझ आता तो कमेंट सेक्शन में हमें बताएं, हम आपको फिर से समझाएंगे। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें व्हाट्सएप पे। हमारे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन आता रहे। Thank you so much for watching this video.